अकबर नगर पूरा ध्वस्त कर दिया गया, वहीं पंत नगर, खुर्रम नगर और अन्य जगहों को भी चयनित किया गया था जिसका ध्वस्तीकरण होना था, लेकिन वो रोक दिया गया। वहीं शनिवार को जो अकबर नगर ध्वस्त किया गया था वहाँ पर पेड़ लगाए गए हैं, वृक्षारोपण किया गया जब, और साथ में आंदोलन भी शुरू हुआ, सरकार का विरोध भी हुआ और अकबर नगर और ऐसे ही और जो इलाके चिन्हित किए गए हैं ध्वस्तीकरण के लिए, उनके लिए एक समिति का गठन भी हुआ, लखनऊ बचाओ संघर्ष समिति। हमारे साथ जो सदस्य हैं कार्यकारिणी के वो मौजूद हैं। इमरान जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बिल्कुल, धन्यवाद।
किस तरीके से आप लोग पूरा ये चला रहे हैं संघर्ष अपना?
जब हम लोगों ने महसूस किया, जब अकबर नगर की कार्रवाई हो रही थी इतनी तेज़ी से, हम लोगों को मौका ही नहीं दिया। सरकार ने इतना उलझा रखा था, एलडीए की कार्रवाई, फिर कमिश्नर, फिर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में, बीच में इतनी तेज़ी से कार्रवाई किया कि हम लोगों ने इस तरीके का कोई संगठन बनाया नहीं। और वो महसूस किया हम लोगों को घरों के अंदर हाउस अरेस्ट करके इस तरीके के ताना तानाशाही पूर्वक कार्रवाई की गई ताकि हम कोर्ट का सहारा फिर दोबारा ना ले पाएँ। और उन्होंने 35 मीटर रिवर बेड के नाम पर 500 मीटर अकबर नगर की वेल सेटल कॉलोनी को तोड़ दिया। ये सरकार से हम सवाल करना चाहते हैं कि आप जब 35 मीटर रिवर बेड कहते हैं तो 500 मीटर आपने क्यों अकबर नगर को तोड़ा, एक वेल सेटल कॉलोनी को। दूसरी बात, जब हम लोगों ने इस कार्रवाई को सरकार से लड़ने का मुहिम, तो हम लोग असहाय और कमज़ोर नगर नज़र आ रहे थे। जब भी हम कोई आंदोलन का मूवमेंट होते तो सरकार अपनी तानाशाही पूर्वक पुलिस को सामने कर देती थी, प्रशासन को तमाम 10 बटालियन पीएससी और 10 बटालियन रैपिड एक्शन फोर्सेस और तमाम फोर्सेस लगा करके हम लोगों को घेरा बनाए रखा। और 10 महीने तक हम लोगों को घेरे रखा, फोर्स के फोर्स के चारों तरफ से पूरे अकबर नगर को घेर के रखा। जब इन्होंने घेर करके पूरे अकबर नगर को बुलडोज कर दिया गया, तब हमें अपने घरों को बिछड़ने का दर्द लिए घूम रहा था, जगह जगह जा रहा था, लोगों से मिल रहा था, तमाम राजनीतिक संगठनों से मिला, सामाजिक संगठनों से मिलने के बाद ये हम लोगों ने एक बैठक की और उस बैठक में ये तय किया गया कि अकबर नगर के हमारे साथ जो कार्रवाई हुई है अब किसी के साथ ना कार्रवाई हो। उसका
मुख्यमंत्री जी ने भी ये बोला है और शनिवार को जो कार्यक्रम हुआ वृक्षारोपण का अकबर नगर का जहाँ ध्वस्त किया गया, वहाँ पर नदी के, मतलब वो नदी, उनका कहना नदी है कुकरैल, नाला नहीं है।
हाँ।
आप लोग कह रहे हैं नाला है, वो कह रहे हैं कि 50 साल पहले नदी थी और भूमाफियाओं ने उस जमीन पर कब्जा कर लिया था, उसी वजह से गोमती के ऊपर भी असर पड़ रहा था और अब वहां पर तो सौंदर्यीकरण का काम किया जाएगा, तो क्या ये अवैध कब्जा था? क्या कहना है अकबर नगर के वासियों का?
ये बिल्कुल अवैध नहीं, ये लीगल जगह थी। ये अकबर नगर आज से नहीं, 1925, भाई सबसे बड़ा रिकॉर्ड जो हम लोग प्रचलन है रिवेन्यू रिकॉर्ड, तो रिवेन्यू रिकॉर्ड में हमने दस्तावेज जो कोर्ट को सबमिट किए, जो पेश किए, 1925 का दस्तावेज देते हैं 1332 फसली हम, तो उसमें दर्ज है कि ये अकबर नगर आबादी की जगह है। आबादी की जगह का 1948 में कानून जो आबादी है, देश आज़ाद हुआ, जिस आबादी पर लोग रह रहे हैं उसके वो मालिक हो गए।
तो जब हमें एक वेल हमारे लिए संविधान में सेटल कर दिया गया, हम वहाँ के मालिक हैं। हिंदुस्तान गांव में बसता है, किसी गांव के व्यक्ति से कहिए आप कागज दिखाइए तो क्या कोई आबादी की जगह बोले हमारे बाबा बाप दादा रह आए हैं, हम भी रह रहे हैं, तो सारी सुविधाएं, पूरा हिंदुस्तान खाली हो जाएगा अगर इस तरीके से करेंगे। आबादी की जगह थी और लीगल जगह थी, अगर लीगल ना होती तो तमाम सरकारें उस पर अभी आ, आ, सरकारों ने अपना पैसा लगाया, तमाम फंड दस्तावेज उन्नीस सौ तिहत्तर में जब एलडीए आया, एलडीए ने भी काम किया और एलडीए मुख्यमंत्री हेमनंदन नारायण दत्त तिवारी जी ने काम किया और उसके बाद नोटिफिकेशन उसमें आदेश किया कि एलडीए इसको आवंटित करे। जब एलडीए का निर्माण हुआ और शहर में आ गया, ये गांव हुआ करता था, उसके बाद एलडीए से कहा गया इसको आवंटित करिए और सूची बनाइए। एलडीए ने सूची बनाई और पूरी दो सौ चौरासी लोगों की हमारे पास मुहर लगी, सर्टिफाइड कॉपी सूची रखी हुई, आवंटित सूची, और उसके बाद उसने सबमिट की और उसके बाद तब से सरकारों ने उस पर कोई उंगली नहीं उठाई, उसका विकास किया और विकास सत्तर सालों से आज विकास सरकारों ने ही किया। वहाँ पर हाउस टैक्स लिया गया और वाटर टैक्स लिया, सीवर टैक्स लिया, सारे दस्तावेज वहाँ के अवेलेबल हैं। और उतने सालों में दो दो तीन तीन चार चार दो दो तीन तीन मंजिला मकान है, लोग अच्छी लाइफ स्टाइल बिता रहे हैं, बच्चे अच्छे स्कूलों में जा रहे थे और कहाँ से अवैध हो। इसके अलावा कोई अगर एक अपनी तरफ से कह दे, अच्छा कुकरैल नाला हम हम खुद अपने बयान वक्तव्य में नहीं कह रहे हैं, इनके दस्तावेज बता रहे हैं। मैंने जिलाधिकारी कार्यालय से सौ साल पुराना नक्शा निकाला, उसमें कुकरैल ना, कुकरैल नाला नाला दर्ज है, कहीं नदी का कोई अस्तित्व नहीं। इन्होंने जो बोर्ड लगे हैं अभी साइन बोर्ड जो लगे हैं पीडब्ल्यूडी रेलवे हर जगह नाला लिखा। इस समय सरकार अभी जल्दी विगत पेपर में छपा भी, आप लोगों ने छापा भी है कि नाले को नाले को मिटा करके नदी लिख रहे हैं ताकि इनको कुछ एविडेंस के तौर पर दिखाया जा सकते। रिवेन्यू रिकॉर्ड मिटा नहीं सकते, वो नाला है। हाँ, मुझे कष्ट ये है, हमारे साथ नाइंसाफी हुई है कि अकबर नगर को 35 मीटर जब तोड़ना था, जैसे खुर्रम नगर शिवा, शिवानी बिहार या पंत नगर को वहाँ 35 मीटर रिवर बेड है, तो अकबर नगर को 500 मीटर तोड़ना ये कहाँ का उचित है? ये अन्यायपूर्ण है, ये तानाशाही सरकार का तुगलकी फरमान है। और इसलिए हम इसके लिए विधानसभा और लोकसभा दोनों जगह आवाज़ उठाएंगे, पूरा प्रयास करेंगे और नहीं हुआ तो एक जन आंदोलन खड़ा करेंगे और जनता के बीच में जाएंगे और लोगों से न्याय जो भ्रमित किया जाता है कि अकबर नगर अवैध था, भू माफियाओं ने कब्जा, सत्तर साल पहले इनका वजूद, भाजपा का वजूद नहीं था, तो सत्तर साल पहले भू माफिया कहां से आ गए जब भाजपा का भी अस्तित्व नहीं था? उस समय भाजपा भाजपा थी नहीं और उस समय भू माफिया सत्तर साल पहले आ गए। सत्तर साल से लोग वहां रह रहे हैं, कई पीढ़ियां वहां वेल सेटल आज हो गए। भूमाफिया किसी को ऐसे भूमाफिया, मैं अगर सरकार को कह दूं ये तानाशाही हिटलर शाही सरकार है, तो
अब आगे क्या, अब आगे कैसे, क्या लगता है कि आपको क्या जो आप लोग मांग उठा रहे हैं अकबर नगर के जो विस्थापित किए गए हजारों परिवार हैं जो लगातार मांग उठा रहे हैं, बच्चे से लेकर बूढ़े तक, आपको लग रहा है कि सफलता प्राप्त होगी? क्योंकि आप लोग हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक गए थे और वहां से भी आपको निराशा मिली थी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ध्वस्तीकरण हुआ।
सुप्रीम कोर्ट ने कोई ध्वस्तीकरण का आदेश नहीं दिया था। सुप्रीम कोर्ट को इन्होंने कहा नदी है, हमने कहा नाला। इन्होंने supreme high court, supreme court ने आदेश नहीं दिया, हाई कोर्ट के आदेश का कंप्लाइंस कंप्लाइंस हुआ।
आदेश को हाँ,
हाई कोर्ट ने यह कहा डूब क्षेत्र, जब नाले का कोई सुप्रीम कोर्ट ने माला माना नाला है तो जब नाले का कोई डूब क्षेत्र नहीं हुआ तोड़ा क्यों? मुझे सवाल ये है। ये मनमानी तानाशाही सरकार, मनमानी मनमर्जी से इन्होंने पूरा अकबर नगर ध्वस्त कर दिया।
अब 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 कोर्ट में दोबारा इसको लेकर के आप लोग जाएंगे?
मैं बिल्कुल कोर्ट में इसके लिए जाऊंगा। और मैं उत्तर प्रदेश में फ्लड प्लेन की कोई पॉलिसी ही नहीं है। डूब क्षेत्र जो है ना नदी का डूब क्षेत्र इन्होंने अभी निर्धारित किया। अभी वकील साहब ने कई उत्तराखंड और कई चार स्टेटों में बताया वहाँ डूब क्षेत्र की पॉलिसी है नदियों की, लेकिन हमारे उत्तर प्रदेश में नदी की भी डूब क्षेत्र की कोई पॉलिसी पॉलिसी नहीं है। इसके लिए मैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय में फिर से पिटीशन हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाऊँगा और कहूँगा कि हमारा डूब क्षेत्र कितना है, और अगर डूब क्षेत्र निर्धारित नहीं था तो आपने 500 मीटर अकबर नगर को पूरा ध्वस्त क्यों कर दिया?
जो परिवार विस्थापित हुए हैं, क्या समस्याएं आ रही हैं?
जी।
आपका भी वहाँ आपने बताया मकान रहा, और अब क्या समस्याएं आ रही हैं? क्योंकि आप लोग को वसंत कुंज में दिया गया है आवास, अभी भी बहुत सारे परिवार हैं जिनको नहीं मिल पाया है, जो प्रॉपर जिनको जो है आवास नहीं मिला है, उनके लिए क्या व्यवस्थाएं हैं? कुछ हैं?
200 परिवार ऐसे आए हैं हमारे पास, लिस्ट है उनके पास। अभी मैं हम लखनऊ कम, यहाँ के कमिश्नर डॉक्टर रोशन जैकब जी से मैं हम लोगों की एक प्रतिनिधिमंडल मिला उनसे, और उन्होंने कहा, अभी हमने कहा 200 लोग अभी ऐसे लोग हैं जिनको अभी रहने के लिए घर नहीं, तो उनको लिए कहा उन्होंने हम देखेंगे, उनके उन, उनकी जांच करेंगे और नहीं होगा तो देंगे। लेकिन मतलब ये है कि एक कमरे के घर में वहाँ पानी की इतना गंदा पानी आ रहा है, जो उनकी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है इतना घटिया है कि उनको लोग बता रहे हैं कि अगर तेज़ी से पीएम आवास है, आप जाके विजिट कर लीजिए, उस पर एक कील गाड़ दो तो दीवार टूट जाए पूरा, और पूरा अभी एक बारिश में पूरे सारी छतें टपक रही हैं, तमाम वीडियोस वायरल हो रहे हैं।
पीएम आवास है भाई साहब, पीएम आवास।
ये इतना घटिया काम, और यही एलडीए ने अपनी एजेंसी से करवाया। ये काम एलडीए का है। एक तरफ अच्छी कॉलोनियों को तोड़ रही है, अच्छे मकानों को तोड़ रही है, और घटिया सामग्री लगा करके, घटिया निर्माण लगा करके, बिल्कुल, बल्कि अभी एलडीए वीसी ने इसकी जांच के आदेश दिए थे कि हम जो जो एजेंसियां पेपर में छपा था, जो एजेंसियां घटिया काम करके पाई गई हैं, हमने उनको ब्लैक लिस्ट किया। कोई ऐसा ब्लैक लिस्ट नहीं किया है, बल्कि उन्हें वही एजेंसियां काम कर रही हैं और घटिया निर्माण कर रही हैं। हमें लगता है वो दस साल में वो बिल्डिंग ही गिर जाएगी।
ये थे हमारे साथ इमरान राजा, लखनऊ बचाओ संघर्ष समिति जो है उसके सदस्य हैं और उन्होंने बताया कि जो सरकार का तानाशाही रवैया है उसके खिलाफ वो दोबारा से एक पिटीशन फाइल करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। वहीं जो परिवार हैं जो विस्थापित किए गए हैं वो भी लगातार अपना संघर्ष और विरोध प्रदर्शन जाहिर कर रहे हैं। Yogesh Mishra, Dynamite News, Lucknow. Thank you Imran.